रेके बावत का स्वागत है माता शूलनी जिनके नाम पर आज शहर का नाम सोलन पड़ा है माता शूलनी का पिछले कई दर्शकों से आस्ता का परतीक शूलनी मेला मनाय जाता है ये मेला आज से आरम होने जा रहा है आपको बता दें कि शूलनी मेले को जिलस तरिय मेले का दरज़ा प्राप्त है और इसे ये दरज़ा दिलवाने बाले पूर्भाजपा मंतरी महेंदर नात सौफत हैं ये मेला पहले गंज बाजार में सोसाइटी के मैदान में मनाय जाता था माता शूलनी जिनके नाम पर आज शेहर का नाम सौलन बड़ा है माता शूलनी का पिछले कई देशकों से आस्ता का परतिक शूलनी मेला मनाय जाता है ये मेला आज से आरंप होने जा रहा है अपको बता दें कि शूलनी मेले को जिलस तरिय मेले का दरज़ा प्राप्त है और इ इसका स्वरू बहुत छोटा था जहां अब इस मेले के आयोजन में लाखो रुपई खच होते थे पहले ही मेला केबल 500 रुपई में हो जाता था पहले माता की पालकी को उठाने के लिए मजदूर किये जाते थे जो माता की पालकी को उठा कर सारे शहर का ब्रह्मन करवाते थे इस मेले से जुड़ी और भी कई रोचक जानकारिया सोलन शहर बासियों ने मीडिया को दी माताशूलनी के मेले का आयोजन करने वाले खेमचंद शिर्मा और अन्य शहर बासियों ने बताया कि जिला परशासन दोरा पहले मेला करवानी के लिए 500 रुपई दे जाते थे जिस माता को बहीं तक ले जाया जाता था और फिर उनकी डोली बहीं से बापिस आ जाया करती थी एक बार लोगों के जित के चलते माता की पालकी को सुन्दर से नेमा तक ले जाया गया जिसे माता ने पसंद नहीं किया फिर माता से माफी मांग कर माता को शांत किया गया बहीं ए मादा के प्रकौप से बच पाए और तब से अब तक शूलनी मेला बहुत धूमधाम से मनाय जाता है। यही कारण है कि सॉलन शहर को आज तक कोई आपता का सामनन नहीं करना पड़ा। सभी शहर बास्टियों पर मादा की क्रिपा बनी हुई है। और उनके आशिरवाद से सॉलन शहर में आज तक कोई खाली भूखा नहीं सोया। और ब्यपार दिन दोगनी रात चोगनी उंती कर रहा है। शुलनी मेले में लोग ना केवल हिमाचल से बलकि स्मूचे भारत वर्षे मादा शुलनी का आशिरवाद लेने पहुचते हैं। में 7-8 साल तक इस डोड़ी का सचलन किया और बजार में विजा किया। मेरे को कमेटी से सिर्फ 500 रुपे मिलते थे। और 500 रुपे लगाने में ही मैंने इस सारा विजा करना। डोल वालों को और कितने वालों को बलाके मुआना पड़ता था। तो इसके बाद फिर एक सवा बनी चौक बजार में उन्होंने ये सोड सुदार सवा तो उसने फिर थोड़ी जिम्मेवारी ली। फिर भी मैं डोली का सिंचालन करता रहा। शन उन्होंनी सो उन्होंतर सतर तक मैंने इस का सिंचालन किया। उसके बाद उसने उन्होंने समाल लिया। तो माता दी इतनी किरपा रही इतनी है कि इस वहत चार चांद लगे हुए हैं और शेर में बल्ले बल्ले होगी है। फिर ये माता का ये राजियस्तारी बढ़ा हो गए। ये सोन मंदर जो गंज बजार में माता ही उसके पिछले गरॉंड है उसमें सोन का मिला मनाया जाता था। उसके बाद जब अवादी जादे लगी बढ़ना है तो ये मिला ठोड़ गरॉंड चला गया। ठोड़ गरॉंड में ये मिला चलता रहा। जी उसके बाद कुछ मिमारी पड़गी फिर माता का फेर हिगा किया फिर यहां से माता की जास्त लेके फिर ठोड़ गुरौन में चला गया मिला अब सुरु से ही ठोड़ गुरुन में मंदर से पाल की उठती है और राज महल में पराने डिसी में पराने पराने कोट में वहां से मुड़ के बापस बजार में गुंटी है और ये सारे बजासे होती होई माल रोड से चलती होई और एक दफ़ा की बात है कि हम इस माता की डोड़ी को परे सुन्दर सिन्वे के पास ले गए हैं जी मगर माता को मनजूर नहीं हुआ फिर डोड़ी लच्वी सिन्वे के पास से ही रेटारन का बापस होती रही फिर मंदर में आती थी मंदर में रात को विश्राम करने के बाद तो लाला चरण रास मीट वाले इस डोली को एतवार की शाथ को मंदर में ले जाते रहें आज भी आज भी डोली वाले उठाने वाले सवा के मिंबर ही उठा रहे हैं एक दोफा बमारी उपड़ गी न अफ्षियर में और मेला मनाया नहीं गया और उसके बाद फिर मातावी में टेक करने के बाद तब जाके मेला मनाया गया जाए मातावी मेरा नाम कृष्ण ग्रोबर है और मेरी पदैश भी सोलिन की है जहां तक सूनली मेले से समंदित आपने मेरे से बात की है तो सूनली मेला जो मेरी जानकारी के नुसार कम से कम जब राजा भगाट यहां रियासत का समय था उस समय से ये सूनली मेला मनाया जा रहा है और राजा भगाट राजा दुर्गा सिंग जी इस मेले में माता की डोली को जब ये बजार में आती थी तो इसका स्वागत करते थे यहां पुरानी कचैरी जहां है वहां पर राजा जी का अपना दरवार होता था उस वहां तक माता की डोली आती थी और वहाँ पर राजा भगाट इस माता की डोली को रसीव करके उनका स्वागत करते थे और जो सूनली माता का गंज बजार में मंदीर है यहाँ पर सूनली मेला भरा जाता था जहाँ पर अब जो है सोसाइटी की बिल्डिंग बनी हुई है और फिर उसके बाद धीरे धीरे इस मेले ने अपना सहरूप बदला सरकारें आई हिमाचर प्रदेश का स्तित्व हुआ उसके तत उप्रांथ जो है यह मेला जो है यह सोलन शाहर तक की सिमित था और गौह के लोग जो थे वो इस मेले में बढ़ चाड़ करके आते थे हम लोगों ने समिती बनाई थी जिसका नाम जनकल्यान सेवा समिती था उनके प्रयाश से और मंत्री जी के सिहोग से इसको जिला स्तरिया बनाया गया फिर धीरे इस मेले ने अपना सा रूप बदला औ और जहां तक पहले यहुआ समर फेस्टीवल था यह अलग से होता था फिर सरकार ने इसको समर फेस्टीवल को इसके साथ इसको अटैच कर दिया और यहां पर जो है ठोड़ो ग्रोण में मेला मनाया जाता है और बहार से काफी लोग इसमें आते हैं और जहां तक मेरा मानना है कि प्रदेश ही नहीं दूसरे राजिया के लोग भी इस मा सूली के प्रती अपनी आस्ता रखते हैं और यहां पर आप इतना विस्तार रूप से हो गया कि लोग बढ़ चड़ कर दूसरे राजियों से आकर के भी यहां पर बंडारे लगाते हैं और मा का शीरवात प्रापत करते हैं तक मेरी जानकारिय उस टेम जो थे यह पहाड़ी बैंड वाजों के साथ माता को डोले में जो था वो आता था और यहां से लेकर करके और सिंपल रूप से मनाया जाता था सिरफ माता का डोला होता था और जो शाहर की परचीन मंडली दुर्गा संकृतर मंडी थी व टवाय लोगों ने भी द्वारा मेला बनाया और लोगों ने माता के प्रकॉप से बचने के लिए द्वार से इस मेले का प्रम किया अली कुष्टियन हुआ करती थी यहाँ पर नीचे अखाड़े के अंदर मिला स्टार्ट होता है। पाल की के साथ दृगा की भूरती और उसकी प्रतिमाः रख करके.. अ प्र ठोड़े ब्रॉण केंदुग वाफिश लाती है। वहाइ पर तीन दिन तक मेला मी पॉर्ण मेलता है। फिर सोंवार को वापिस आती है राते को अपने वापिस आ करके अपने भावन के उपर वाउस को स्थाफित कर देते हैं उसमें थोड़ा नराजगी दिर्व गहां तो वह काफी यह अनर्थ सा हो गया था तो वह सब लोगों ने मिल करके एक शवाव जाचना मांगी और फिर शूली मा का मेला मिनाया गया तो यह था आज दिन बर का कारेक हम कल फिर हाजर होंगे नई के दिदिन के साथ आप ऐसे ही जुड़ी रहे है एच्टुडे के साथ मैं श्कार